लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइटिन को प्रेस करें तुम्ही विष्व करता। तुम्ही विष्व जोती में ए प्रान भरता। तुम्ही काल के काल हो चक्रणारी स्विकारो स्वयम् बंधना अप हमारे बंधना अप हमारे बंधना अप हमारे लिए तुम्ही विष्व कर दो दो कर दोρिंसे कि अर दो कर दोशए है कि मेल सुंगोर आज Qi करद दो माल ऐल सकत Southwest कर दो करता दो बाद वहती कि मेल से कि टी directly को व औा अनो कि यह चो प्यर कि एक कर दूब प्यर कदे टी हुग happy ले कि दो लुग वे ह। प्लिजयola का दो भठत हो बाट लुप का लुप लुप ग। हुआ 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 है यह तुमने बड़ी अखर्मन देखी जो अपनी बीबी को बच्चे के डिलिवरी के लिए अस्पताल में दाखिल कर दिया हाँ मैंने भी यही सोचा कि जब तुम सब कह रहे हो और ठाकुर तुम तो जानते हो इस उमर में हमारा यह पहला बच्चा है यही तो मैं कह रहा हूँ कभी-कभी बच्चों की डिलिवरी के वक्त ऐसी मुसीबते पैदा हो जाती है कि दाईया काम बनाने के बजाए बिगार देती है ठाकुर कभी-कभी ऐसब होता है हाँ मगर अस्पताल में नहीं बठो थाकुर साब, थाकुर साब जस्वंथ, जस्वंथ, नर्स तुम्हारा नाम पोकार रही है अच्छा, मैं हूँ थाकुर जस्वंथ सिंग मुबारक हो थाकुर साब, लड़का हुआ है मुबारक हो थाकुर थाकुर, लड़का हुआ मिर्स यह माला दें नहीं नहीं आपको जो कुछ देना हो चेरे की बक्स में देंगा अरे वो बक्सा तो मैं घर से भर के बेजूगा अच्छा अब ठकड़न से मिल सकते वो वो मेरा बच्चा है हाजी अब ही नहीं लड़का यह भी लड़का है साथ पहुन कर कितना प्यारा बचा है मगर बिचार की मा मर गए जगराहीं लड़का मुबारक हो भगवान ने हमारी सुनी तेर से मगर फल खूब पिठा दिया वो मुझ पर गया या तुम पर तुने दिखा उसे अब ही नहीं नहीं ने के बाद मा के पास लाते हैं अचा आग लगे आग लगे हलो फाइब लगे स्टोर में आड़ लगे जल्दी चलो आड़ी आड़ी अरड पिछा जपिछा आड़ी पाइब आड़ी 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 यास्मान पापू मुर बच्चा मुर बच्चा मुर बच्चा वाव मुर्ध आड़ी मुर्ध ओड़ी नष नर्ष! दक्टर! दक्टर मिला बच्टर बच्टर में, में थाकुचे सुन सेंगी दक्टर नर्ष! ठाकुचे साथ को इनका बच्टर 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 जागे तक्टर साथ यह है यह है इन में से एक छाट लीजे ठाकुचा साथ छाट लूँ? क्या छाट लूँ? नर्ष, मुझे मेरा बच्चा चाहिए, मेरा खून चाहिए, मेरी जान चाहिए मगर आग के वज़े से यह दोनों मिल गए कुछ नहीं यह कुट्टे बिल्ली के बच्चे नहीं जो खुबसरत दे का छाट लिये चाए जो अपने इंचाज को बला कर लाओ, सारे इस्पताल को यह करता करो जाट कर नहीं, जाच का बता है मेरा बच्चा करो जाओ जाओ वो, वो अभी तक बच्चे को लेकर नहीं आये गबराओ नहीं बाभी, मैं भी देखिया तो I am extremely sorry, ठाकुर साहब दरसल बात यह हुई कि इन बच्चों को आग से बचाने के लिए कोई अगठे यहां छोड़ गया और अब यह आपस में इस तरह मिल चुके हैं कि इनका पहचानना भी मुश्किल है लेकि इनकी नर से कहा मर गई थी खीक यही हुआ ठाकुर साहब वो बेजारी भी मर की डाक्टर यह हमारे मरने जीने का सवाल है यह बच्चों का मामला कोई खेल नहीं डाक्टर मैं सब समझता हूँ नहीं डाक्टर डाक्टर यह बच्चा हम दोनों की जिंदगी का सहारा है हमारे पुष्टे में शराख का तेल है कुछ भी करो डाक्टर कुछ भी करो और यकीन के साथ पताओ इनमें कौन सा मेरा बच्चा है क्या बात है जैस्वन ठाकुर मैं लुट गया ठाकुर देख लिया अस्पताल में लाने करतीजा मंगर हुआ क्या है मेरा बच्चा दूसरे बच्चे के साथ में ला दिया न कोई सुबूत में निशान इसमें कौन सा मेरा है इनिसान के बच्चे जालो के बच्चे बन गए यह से काम लो जस्वंत डॉक्तर यह दूसरा बच्चा किसका है वो तो रिजिस्टर देखने से मालूम पड़ेगा ठाकुर साहँ तो चलिए ओफिस चलते है आओ जस्वंत घबढ़ा नहीं जस्वंत आओ आओ ठाकुर अरे इसमें तो लड़के के बाप का नाम ही नहीं है ठाकुर साहब यह बच्चा शहर की बहुत मशूर नाचनेवाद क्या नर्तकी का बच्चा भगवान भगवान हमने इस बच्चे के लिए क्या क्या मनते नहीं मानी यात्रा में कहां कहां की ठोकरे नहीं खाई ठाकुर यह तुम्हें क्या क्या यकीन मानिये ठाकुर साहब अगर हमारे बस में कुछ होता तो हम जरूर आपकी मदद करतें अइसी हालत में हम दोनों बच्चों को लिए जाते हैं ठाकुर मैं नर्तकी के बच्चे को अपने घर में नहीं लिजाओंगा मैं उसे हाथ में लिए लगाओंगा अगर देना है तो मुझे मेरा बच्चा दे दो नहीं तो मैं तुम्हारे अश्पतार को हिला कर दो अगल से गाम लो ठाकुर तुम समज्झते क्यों नहीं ठाकुर, तुम समझते क्यों नहीं उनने से एक बच्चा तुम्हारा है अगर दूसरे बच्चे का बारिस आजकर दोनों को ले गया तो जानते हो – क्या होगा ओयyaल बच्च्चा को एक घोसले में पलेगा नहीं दॉक्टर, हम दोनों बच्चों को लिये जाते हैं, अगर दूसरे बच्चे का वारिस आजा तो हमारे पास देदी जाते हैं आम के आम और गुठलियों के दाम, किसमत हो तो ऐसी हो, ले ले गए थे एक और ले के आये दो तो सुना था ठाकूर, ऊपर वाला जब देने पर आता है तो चपपर फान कर देता है, मगर आज मालूम हुआ कि अस्पतार से भी मिलता है कौन जाने मरने वाले की निशारी को अपनी ही समझ कर उठा लाए हो ह gutter पहुआ हो सकता है ठाकूर, हाति के नात खाने के और लिखने के और होते हैं अंधरी रातों में किसी जाने वाले को बला कॉन पहिचान सकता है ठाकूर मन करो अपनी जबाने, हर बात की हद होती है, रबात के अजने कहां का इनसाफ है ये बिचारा खुद अपने दुख में मरा जा रहा है और तुम लोग इसके जखम पर नमक से रख रहे हो शर्म आनी चाहिए तुमें शर्म हमें नहीं इन्हें आनी चाहिए नर्टकी के लड़के को घर में लाकर रखा है लेकिन हमेशा के लिए नहीं सिर्फ उस समय तक के लिए जब तक ये नहीं मालूम हो जाता कि ठाकुर का कौन हो नर्टकी का कौन लेकिन ठाकुर तुम ये भूल रहे हो अगर घड़े में जहर की एक बूंद गिर जाए तो पानी के साथ घड़े को भी फेक दिया जाता है क्या तुमें समस्ते होग नर्टकी के लाका जिस घर में रहेगा ब्रादी वाले रिष्टा जोड़ेंगे मैं रिष्टा जोड़ूंगा ठाकुर तुम अगर परमात्मा ने मुझे लड़की दी तो तुम्हारे ही घर भावन कराएगी ठाकुर लेकिन ठाकुर इनका कौन है ये कैसे मालूम होगा काले बादलों में चांद ज्यादा देर तक नहीं शुप सत्ता ठाकुर एक दिन खुन बोलेगा और जरूर बोलेगा ये फैस्ता मैं करूंगा कि ठाकुर का कौन है और नाचने वाली का कौन ठाकुर ठाकुर सच कहते हैं बीबी जी आप अगर मुझे अपना बच्चा दें तो उसको मैं अपना खुन भी पिला दूँ इस पाप की गठ्ष्री को मैं हाथ भी न लगाऊंगी एक बच्चे के मा नाचने वाली है उसनों उस बेचारे मासूम का क्या तसूर है दुनिया हम पर उंगली उठाकर यही कहेगी न कि हमने एक नाचने वाली की बच्चे को दूद पिलाया फिर कौन हमें अपने घर में घुसने देगा वीबी जी मेरी मानिये तो आप उसी महले से दाईयां बुलवा लीजिए तुम मुझे उपदेश देने आई हो चली जाओ सब यहां से खड़ी की हो चली जाओ निकल जाओ सब यहां से निकल जाओ यह सब दाईयां कहां जा रही है जहन्नम में क्या करी ओ उन्होंने बच्चों को दूद पिलाने से इंकार कर दिया इंकार कर दिया? सबने? तो तो आप क्या होगा? होगा क्या? मैं अपना दूद पिलाओंगी दोनों को नहीं रुकमनी ऐसा घदब न कर बैठना तो क्या चाहते दोनों को भूख से मर जाने दो? नहीं नहीं लेकिन कुछ और होना चाहिए अगर तुमने ऐसा किया तो बड़ी जगहसाई होगी कोई हमारे घर का पान ही नहीं पिएगा लोग हमसे दूर दूर रहेंगे मगर क्यों? क्योंकि इन में से एक नातने वाली की अउलाद है जलील लावारिस दूसरा उससे बेजाजा लावारिस हो जाएगा जो हमारे इसामने भूख से तडब तडब कर मरेगा ठेरो रुकमनी मैं कोई और रास्ता निकालता हूँ मैं और दाइया बलवाता हूँ मुझे न रुको, मुझे नहीं रहा जाता रुकमनी, कल की तो सोचो रुकमनी मैं तो आज के सोच रही हूँ रुकमनी तुमने अच्छा नहीं किया यह तुमने अच्छा नहीं किया तुम्हारे सामने खड़े रहे। कहां कहां जाकर तुझे नहीं पुकारा। मैंने तो समझा तुने हमारी सुन ली। लेकिन ये कैसा नया खेल रच दिया। मुझे नहीं भाया तुम्हारा ये खेल मुझे नहीं भाया। बोलो दयालू क्या यही तुम्हारी दया थी? आउलाद पाका भी मैं खुश्ना हो सका त्मने मेरे अर्मानों का गला खोर दिया बोलो भगवन, ऐसा क्यों किया? ऐसा क्यों किया, भगवन ऐसा क्यूं किया? हुआ हुआ है कौन जाने मरने वाले की निशानी अपनी ही समझ कर उठा लाए हूँ कि लाए हुआ कर दिशाना लाए हुआ है कर एध हुआ हुआ है वियुक्त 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 आए, यह का करते हो? मालिक क्या है कुई आपसे मिलने आया है अच्छा उनसे बैठने को कोह में आता हूं ये क्रश्न कनाई ये मेरे भांजे को इस महल में लाने वाले भगवान एक ऐसान मुझ पे भी कर आप कौन सहाब है बाके बिहारी उस्ताद बाके बिहारी नहीं समझी कुछ और वियान करूँ दरसल मेरा दादा उंचा गड़का साला था और बाप नीचा गड़का वैसे तो मैं भी किसी राजा का साला हूँ पर कुछ गड़का नाम यार नहीं आता यार यही बुरी बात है कि मैं भूल जाता हूँ अच्छा तो खानदानी सालों के घर आने से हैं आप जी हाँ तो यहां किसके साथ रिश्ता जोडने के लिए आये ? रिश्ता जोडने नहीं साहाब रिश्ता तोडने आया हूँ कया मतलब नहीं समझे कोई जल्दी समझता ठाकुर शाब मेरे एक बहन थी उसका क्रिया कर्म तो असपताल बालों ने कर दिया है पर सुना है उसकी आख्री निशानी आपके घर में है आपके तो किसी काम आएगा निए मेरा भांजा मुझे दे दीजे अच्छा तो तुम उस बच्चे के बच्चे के बच्चा हो है अजी साब मामा हूँ गामा थोड़े हूँ आप तो कुष्टी लगने लगए आओ बेड़ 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 तो तुम उस बच्चे के बच्चा लोगे क्या बात करते हैं अपना खून है कोई मजाख है ठाकू साब जैसे उस बच्चे पर उंजी रख दूगा ना भांजा मुस्करा के हाथ उठा देगा जैसे कह रहा हूं मामा गोद में ले ले गोद है आच आच तुम यहीं चलो मैं बच्चे को लेकर आता हूं देखो जाना नहीं भागन जाने के लिए थोड़े ही आया हूं देखता हूं भांजे साब कैसे पैचानती है ये बाजरी वाली इस तफले सारंगी से प्रिंड छड़ा दे पूरा पांच इरपय का परशाद बाटूगा बले किसी की जेव काम जीवड़े ये प्रभू सुना है तारे है तुमने लाखों हमें भी तारों जो सुनिये जरा सोस समझ कर बात करने अरे तुम शिकर मत करो मैं सब शिकर दूगा निधारी आप ले आये मेरे भांजर को यही है मेरा भांजर मेरी बहन से विल्कुल शकल मिलती है इसकी शकल तो और भी ज्यादा मिलती है ऐसा लगता है जिसे दोनों ही मेरे भांजर हो ये क्या कहते हो अरे खामोश क्यों हो अपने भांजर को पहचानू हाँ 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 ये तो रोता है ये आप ही का रोता वह है मेरा आजा बेटी आजा आजा आप क्या होगा मैं खुचक्कर में हूँ कल का छोकरा मेरे तजर्बे पे हास साफ कर गया फैर कोई बात नहीं दोनों में से कोई सा भी देनी है लेकिन अभी फैसला तो वह नहीं तो भारा कौन सा बच्चे है आप छोड़िये इस सरफोरी को अगर मेरा बच्चे आपके घर रह जाएगा तो भी आप घाके में नहीं रहेंगे आखिर वो भी आप जैसे किसी बड़े खानदान वाले की अवलाद है कोई आसमान से थोड़े गिरा ने ने ये कभी नहीं सकता बस घवरा गए ठाकुर साब आप हमारी परवाना करें हम तो आपके बेटे को भी बड़ी आसानी से तबला सारंगी सिखाकर अपने जैसा मिरासी बना देंगे बैया जरा मेरी तो सुनो अभी अभी तुम कह रहते अच्छे को ले जाकर बुरा बना सकते हो तो क्या हम बुरे को अच्छा नहीं बना सकते क्यों नहीं बना सकते यही तो मैं भाई साब को समझा रहा था इंसान का बुरा या भला बनना उसकी परवरिश पर मुनस्सिर है ना के खून पर तो ऐसा करो अभी दोनों बच्चों को यही रहने दो बड़े हो जाने पर फैसला हो जाएगा यह हुई ना पते की बाद आही तास्ते तो आहां चर्थी समझा नहीं पर इसमें भी एक जगड़ा जगड़ा कैसा है मैं इस बच्चे को देखे वगएर नहीं रह सकता मेरी मरी हुई बेहन की आखनी निशानी है तो तुम भे यही रह जाओ न दुकमानी यह क्या कह रही हो तुम ठीक ही तो कह रही हूँ जब हम इनका बच्चा रख लेंगे तो क्या इने रहने के लिए जगए नहीं देंगे ठीक अब जो तुम्हारी मर्जी में आया करो मुझसे कोई मतलब नहीं बहन भाई साफ कुछ नाराज हो गया ऐसे कोई बात नहीं सब ठीक हो जाएगा गिर्धारी जी गिर्धारी इन्हें वो गोल कमरा खोल तो बहुत अच्छा चलिये जू मेरे जू मेरे वो मेरी कोद में तारे जूने जू मेरे जू मेरे वो मेरी गोद में तारे जूमे एक तो हीरा एक है मोती लागे सूरत प्यारी आज खिले है खूल खुशी के गोद भरी है हमारी गोद भरी है हमारी जू मेरे जू मेरे जू मेरे वो मेरे राज दुलारे जूमे जू मेरे जू मेरे जू मेरे वो मेरी मेरी उमर भी लागे ललन को दुखड़े पास ना आए चांद और सूरज से बढ़ कर ये जग में नाम कमाए जुमे दे जुमे दे धर के उजारे जुमे जुमे दे जुमे दे ओ मेरी गोद में तारे जुमे आए मिलन की भोर सुहानी गाए ममता लोरी ओ ओ पच्पन खेले आए जवानी जुमे दे दे जुमे लाए दुलहनी आगोरी जुमेरे जुमेरे ओ देखो लाल हमारे जुमे जुमेरे जुमेरे ओ मेरी गोद में तारे जुमे जुमेरे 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 जुमेर देखो बेटा, कितनी तकलीफ है बेचारे को, ऐसे आदमी पूर हमेशा दया रखना अरे आओ और थाकुर काओ कैसे हो, अच्छा हूँ, नमस्ते करो बेटा चाचाजी को जीती रहो, जीती रहो, अरे गिधारी, बड़े ठाकुर आए चावा लेकरा, हाँ ठाकुर मैंने सुना है, तुम सुर्जा लंजा रहे हो, तुमने ठीक ही सुना है जस्वन, जबसे आशा की माँ हमें छोड़कर चली गई है, घर हमें खाने को दवरता है, हम यहां से कहीं आशा को तालीम के लिए बाहर बेजेंगे, जस्वन, मैं उसके आखरी इच्छा ज़रूर बूरी करूँगा, हाँ ठाकुर, भावी अक्सर यही कहा करती थी, मगर ठाकुर, पर देश जाकर वो शादी का वादा मत भूल जाना, जस्वन, हर नाम अपना वादा कभी नहीं ब अच्छा जस्वन, उन दोनों में से किसी का रंग निखरना शुरू हुआ या नहीं? अरे ठाकुर, उन में से तो किसी का रंग नहीं निखरा, मगर यहां तो बाँके बिहारी ने रंग बदलना शुरू कर दिया, जस्वन, मैं एक बात जरूर कहूंगा, तुमने उसे घर म काम नहीं किया, क्या करूं ठाकुर, उन में से एक बच्चा उसका भी है, इसलिए घर में रखा है, नहीं तो मैं उस कमबख तो कभी का धके मार के बाहर निकाल देता हूँ, हाँ, जरा बच्छों को तो बुलाओ, जाने के पहले एक बार फिर इम्तहान ले लिया जाए, नम अच्छा राजा, यह तुम्हारे पिता जी है ना, हाँ है तो, आपको कोई शक है, नहीं, शक नहीं मैं तो वैसे ही पूछ रहा था, अच्छा राजा, तुम यह बताओ, अगर तुम्हारे पिता जी तुम्हे कूए में कूद पड़ने के लिए कहे तो तुम क्या करोगे, नहीं, नहीं, मेरे पिता-जी मुझसे कभी कुए में कुदने को नहीं कहेंगे, क्यों पिता-जी अब कह सकते हैं? नहीं पेटा, कभी नहीं मुझसे पिता-जी कह, तो मैं जरूर कुद पढ़ूँगा लेकिन एक शर्थ है कौन सी शर्थ? कुवा एक गर्स से जादा घहरा नहीं होना चाहिए इतनी चलांग में लगा लूँगा जीओ बेटा, जीओ आरे इतनी चलांग तो मैं भी लगा लूँगा दो नहीं अकल बन गए बहगा भी हारी चाचागी के इंतान में क्या रखता है? इस्कूल कॉलिज का इंतान पास करो डिगरी लो, अपने मामा का नाम रोशन करो चलो चलो वक खराम ना करो बड़ाई बत्तमीस है लेकिन लेकिन ठाकूर भी तो कुछ फैसला से हुआ नहीं जस्वन मैं फिर कहता हूँ एक दिन खुन बोलेगा और जरू बोलेगा घबराओने समाचार जब लक्षमन पाए व्याकुल विलख बदन वुठिधाए मा, रामचंदर जी और लक्षमन जी दोनों एक ही मा के बेटे थे नहीं बेटा वे दोनों अलग-अलग मां से थे परणु उन दोनों में इतना प्रेम था कि कोई यह नहीं कह सकता था कि वो दोनों एक मा के संस्ता निदी हाह ना, डिन, डिन, ना、 डिन, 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 वेता चाँतल अप्यास बजाओ तुम तो मामा का नाम ही बिरनाम खरत्रों pension यह भी याद रहे, जिसकी चीज हो, उसी को मिलनी चाहिए अपनी चीज दे देना, परंतों दूसरे के ने लेना बस धून लिया, तुई मेरा अपली मान जाए क्या बुल बाबा, दात दे रिख, फिर वही चक्कर में गार, 20 साल से तुम दोनों मुझे दोखा दे रहा हूँ पर याद रखो, मैं भी तब तक मरने वाला नहीं, जब तक असली बाढ़ जाना डूम लूँ ये बात है मामा, ओ मामं, मामा ओ मामा, ओ मामा ओ मामा, ओ मामा फैरवाले ्छन ये चकर, ऐसा है अपना चकर, ट्रात कि एहार में तूब नहीं आना प्यारे मामा हो मामा मामा हो मामा देलक दिंध कि शिक्र है अपना पिम नहीं आना ज् स जो असली है कभी उससे खताएं हो नहीं सकती जो नकली है कभी उससे वफाएं हो नहीं सकती अरे नहीं भैं नहीं अहाँ आप बुरा हो वक्त तो साया भी अपना दूर रहता है वफादारी का शिक्वा क्या जमाना ये ही कहता है अरे क्या तुम नहीं आना प्यारे मामा फ्रतवनत घर्वाले खाएं चक्र ऐसा है अपना चकर चकर में तुम नहीं आना प्यारे मामा ये दुनिया है यहाँ अपने भी आँखे फेर लेते हैं अगर कुछ नाम हो जाए तो आकर घेर लेते हैं हाँ जहां वाले महबत करके वादा क्या निभाएंगे सच है भाई हुए है आज बेगाने हमी परताने कसे हैं हमी परताने कसे हैं हमी परताने कसे हैं खैने क्रोच एंचन करवाने देिटाने नुकरों से नद्सनलंन क्वार्च क्काइंस locale तो कि वर चाई नोभल यहां फनल ए तुम्हें नहीं दुआ कशी करवाले का थे तक्वाले करते सब्सक्रीनमा बैशनस को कर यह देंतुत्च कर नहीं आईया आना आया आम यह काई दगना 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 ओ, तो अब इन दोनों के ये धंगा सिखाना शुरू कर दिया, सिखाना, ठाकुर मैंने तो इन लड़कों में वो रंग भरा है, वो रंग भरा है, कि जिसे देख के बड़े-बड़े उस्ताद अपना सर पीछ लेंगे, अब तो मुझे भी इनसे कुछ सीखना पड़ेगा, व मेरे हाथ में धमा देते तो मैं घर का रहता न गाट का, आखिर मुझे भी तो अपनी फिकर थी, बागे भिहारी, ठाकुर एक ही डार के दो पूल होते, एक भगवान पे चड़ता है, दूसरा मुर्देते, जगे-जगे की बात है, जो मैफिल में बजाता है, वो उस्ताद क पाचे, बड़े आए जबान ठीचने वाले, मैंने अपने बाप की निसा ही, तुमारी क्या सबगा, बोलो जी मैं इन लोगों के आगे हाथ जोडने गया था, क्या मुझे यह रखो, सो बार गरस्ती तो रखा था, कान खोल कर सुर लो, मैं यह एक मुझा भी नहीं हाँ मामा, जाने वाले को भला कौन रोख सकता है, अच्छा, मेंड़की को भी जुकाम हो गया, अब ही जाता हूँ जाते हैं, बाद अब्बा मुलाइजा हो श्चार, निगाहे रूबरू, शेहिंचाय तबला सरंगी, मालेके नाचो गाना सारे जहांके मामा तश्रीव लेगा रहे है, जोग रहो, मामा मुझे भी अपने साथ ले चलो, मैं मामा तुमारे साथ जाओगा, मैं जाओगा, बाप ने मारी पीडड़ी और बेटे तीरंदाथ बड़े आई जाने वाली इधारी, सुख्या, तुम सब कहां मर गए? अरे मैं इचली कहां है? अरे लाता रही हूँ हो, लाओ, आमखा इतनी देज़ है अरे सुना तो, अब और क्या है? आशा आप सियानी हो गई होगी ठाकुर से जरा ब्या के बाद छेड़ कर देखो न क्या बात कर रही हो? क्यों? क्या हुआ? अरे बारा बर्स के बाद ठाकुर विलाय से आये हैं वहाँ लोगों के सामने मैं ये कहूँ और धर्ण सींग, कावभई कैसे हो? क्या बताओ, एक-एक की सूरत देखने के लिए तरस था था मैया चलिए अच्छा हुआ कि हम लोग याद तो आथे थे अच्छा भाबी और बच्चा तो मदिम है न बच्चा तो एक बच्चे का बाप भी बन गया तो अलो जस्वंत तुम तो इतने बदल गया पैचाने नहीं जाते बड़े ठाकूर जमाने ने मुझे बदल दिया और तुम जमाने के साथ बदल गया अच्छा ये तो बताओ कहीं हमारी होने वाली बहुकर तो अपने रंग में नहीं रंग लिया जस्वंत हिंदूस्तानी चाहे जिस लिबास में हो वह हमेशा हिंदूस्तानी रहता है अभी आ रही है खुदी देख लेना किस रंग में है आओ आओ बैटी इधर आओ ये हैं तुम्हारे जस्वंत अंकल जीती रहो जीती रहो वाह विलायत रहकर भी तुम ये सब नहीं बुले मैं तो ये समझा तुम ये कहोगी हलो हुद्यू अंकल यहाने के मामा किसने मुझे पकारा कौन है मेरा चाहने वाला लो यहां भी आ गए बिच्चों की मामा नमस्ते बड़े ठाकर बहुत दिनों बाद तक्रीफ लाए तुम्हें किसने बुलाया था कमाल है आप तो बिलायत क्या गए अपने देश के रस्मों रिवाज भी बहीं छोड़ाए घर आए हुए मैमान की इसी तरह इजड़ की जाती है यह शरीफ का घर है और यहां शरीफ पुलाये जाते हैं मिरासी नहीं इससे तो मिरासी अच्छी है जो कम से कम घर आए हुए मैमान की बेज़िती तो नहीं करते खामोश, अपनी हश्तियत देखकर बात कर, चला जाए यहां से, जाओ, ठाकुर मैं यहां रहने नहीं आया, बहु देखने आया, वरना लड़कों को क्या जवाब दूगा, आ, तुई है ना मेरी बहु, अंधेरे घर में ख़डा कर दो तो जाला हो जाए, जलील, खमीले, छो क्यों ठाकुर, आ गए ना अपनी ठकराई पे, और जो मैं भी अपने कंजर पने पर आ जाओ, और तुमारे एक जापढ़ सीथ कर दू, तो क्या इज़त रह जा, इस भरी मैं फिल में तुमारी, शेर भर में दंडोरा पिट जाए, अखवारों में मेरा नाब मूपर हो और लेकिन नहीं, हम लोगों का खून तो हमेशा गालियों का जवाब सलाम से देता है, जाओ, छोड़ दिया तुमी, परनाव, ठाकरों की मजलिस में मिरासी भी बुलाई जाने लगे, सुन लिया जश्वन्त, ले जाओ इसे, अगर तुम हमारे साथ उचला बढ़ना चाते हो, तो इसे घर की चार दिवारी में बंद रखो, वन्ना बहु भी इसी के मौले से ढूंड लेना, आस्तीन के सांप, आखिर तुन्हें रस लिया, अपना मान बढ़ाने करें, दूसरों को हर जबा जलील करता फिता है, कंदी ने अपनी यौकात भूल गया, चला जा, चला जा मेरी नजरों के सामने से, फिर मेरे घर में कदम रखा था, तुक्रे, तुक्रे कर दूँगा, वा, खुब, खर्भूजे को देखके खर्भूजे ने रंग बदला, एक ठाकुर अपनी लड़की देने से इंकार करता और दूसरा मेरा लड़की आजम कर जाना चाए, तो ले जा अपने लड़के को दवाओ यहां से, ले जाओ, फिर सोच लो ठाकुर, कौन सा ले जाओ, राजा के रमेश, खामोश क्यों हो गए, ठाकुर इस कुरवानी के लिए पत्थर का जिगर चाहिए, पत्थर का, इसके हम दोनों में से एक को अपने दिल का हून करना होगा. वै करूँका आपने दिल का हून. क्योंकि मैं दोनों को प्यार कर सम्ते हूं। वो जहाँ भी रहे, खुश रहे, फले, फूले, जाओ रहे हमने अपना बच्चा राद कर दिया!! मैंने अपना बच्चे दान कर दिया आजा के बस तेरा इंतिजार मेरी तलवार तेरे लिए बेतरार है चुप रह चुहे देखता नहीं शेर करता है आराम उठूंगा तो करतूंगा तेरी निंग आराम न तु यू हाँ कैब उस दिल है सब जाहर पसीने से मैं तलवारें उठाता हूँ नहीं डरता हूँ गीदर से यह बात है आजा यह बात है तो सची कलाना तो उठे उठो अच्छा आप है जिले जिले तो तु तु जालो क्यों माल रहा है उपे आखे अरे यह क्या, अरे यह क्या मा, मा, यह आई देगो ना मा, धुके से मारता है अरे शर्म नहीं आते तुम लोगों को अब तुम जवान हो गए हो तुम्हारे पिता जी और मामा लड़की देखने गए हैं और तुम यहां बच्चों कैसे हरकते कर रहे हो लड़की देखने गए है बहु किसको दोगी मा, मुझे देंगे आपको को इत्रास अरे जाजा मा तुम्ही फैसला करो, बहु किसे दोगी कि हम दोनों मेंसे एक बेटा तुम्हारा नहीं चुप, कैसी बाते करता है नहीं मा, सच बताओ तुमने कभी ऐसा सोचा है इश्वर जानता है बेटा मेरे दिल में कभी ऐसा ख्याल नहीं आया और आये भी क्यों तुम दोनों ही मेरी आुलाद हो गलत, दिल को गलत दोनों नाचने वाली की अउलाद है हाई राम तुम्हे लाज नहीं आया इसी चप्त कहते हुए तुमने मुझे भी नाचने वाली बना दिया ये मैं नहीं कह रहा हूँ, सारी दुनिया कह रही है अगर अमरत में एक पुन जहर मिल जाए तो वो अमरत नहीं रहता जहर हो जाता है तो तुमने ये क्यों नहीं समझाते दूद में कितना भी पानी मिला दूद दूद ही रहता है तुम नहीं समझोगी क्योंकि इस घर की चार दिवारी तुम्हें उन तानों से बचा लेती पर तुम तुम नहीं समझोगी अब कुछ समझने की ज़रूट नहीं बड़े ठाकुर ने आज सब खत्म कर दिया भरी महफिल में मेरे मूँपर कह दिया ठाकुर बहु भी बांके बिहारी के महले से ढून लो और भेजो उस मिराजी के बच्चे को वहा आज सुना था आलाद होने के बाद खुशी होती है चैन मिलता है मैंने नजाने कौन सा पाप किया था क्यों मुझे कुछ भी नहीं मिला जी चाहता रखता जी चाहता मैं दो लोग मारती इने मारने से पहले तो यह मेरे लाज़मर से गुजदना होगा मर जा, तुम समर जा मुझे इस घर में कभी शांती ने, मिलिक कभी शांती ने राजा इस्ता जी, हज जा लग मत चु मुझे राजा अवलाद तो माबाब को सुख दिया करती है और एक हम्में के दोनों ने उनका चैन रूट रखा जब से होश सभाला यही जबर सुखते रहे रमेश रमेश पिताजी का दुख देखा नहीं जाता हाँ पिताजी जब लोगों के ताने सुनकर घर आते तो मेरा ची चाहता है भाग कर कहीं अपने मूँ छुपा लूँ उसे क्या फाइदा नेका अलाद का तो फर्जा कि अपने माबाब के खुशे के लिए सब कुछ गुपान करते देख रामो अब हम बच्चे नहीं रहें सब समझते हैं इस घर में जो हो रहा है उसे देख भी रहें तुम भी जानते हूं मैं भी जानता हूं हम दोनों में से एक इस घर का नहीं हां रहा हूं और अगर हम इस घर को आबाद देखना चाहते हैं तो हम इसे एक को घर छोड़ना हो यह तुम क्या कह रहे हूं ठीक कह रहा हूं सिर्फ घरी नहीं छोड़ना होगा बल्कि जिन्दगी के वह नीच काम करने होगे जो हर बुरा आदमी करता है राजा हां हां रमेश हां जब तक हमें से एक नाचने वाली का नहीं कहलाएगा दूसरा ठाकूर का नहीं बन सका और तभी पिता जी के आँखों में वह चमक आएगी जो हम दोनों देखना चाहते हैं तभी ये खांदान ये घर जरूर आबाद होगा राजा हो मैं जाँगा मैं जाँगा घर को छोड़ ले नहीं रमेश ये बात तुम्हे भेशने के लिए नहीं सोची थी ये तो खुच जाने के लिए सोची है लेकिन तुम ये क्यों भूलते हो कि मैंने भी उसी मा का दूद पिया नहीं रमेश मैं जाँगा मैं जाँगा सुन रमेश जानता हूँ कि तुम भी पिताजी के खुशी के लिए सब कुछ करना चाहते हैं लेकिन भाईए ये दुनिया बड़ी बेर है तुम इसका मुकाबला नहीं कर सकोगे और तुम कर लोगे हर बात में जिख करते हैं तो पर तुम क्यों नहीं माल लेते हैं इस तरह तु ये सवाल कभी हल नहीं होगा रमेश ये घर कभी आबात नहीं होगा मैं तुझे कैसे समझाओ ठीक देख और नहीं है भगवान की मर्जी से हम दोनो इस खर में आए एक साथ पले एक साथ खेले अब उसी ki मर्जी से हम दोनों से इक साथ को छोड़ कर जाएगा लेकिन राज्य, ये कैसे मालुम होगा, बगवान हम में से किस को भीजना चाहता आब है इसना देखो रमेश, भगवान के सामने ये दो दिये जल रहे है इसमें से एक तुम्हारा और एक मेरा और जिसका दिया पहले बुझ गया, समझो भगवान उसी को भेजना चाहते है मन्जूर है? मन्जूर है तो आप प्रेख जाए प्रेख जाए प्रेख जाए रमेश, देखो रमेश, भगवान ने अपना फैसला सुना दिया ने, ने, मैं यह नहीं मानता है, यह सब जूट है, जलत है, बखवास है राजा मैं तो जूझे नहीं जाने दूगा, नही तरह भी रह नहीं रह रहता एक दिये के बुझ जाने से तुम दरदर के ठोक रखा और मैं घर बठा आराम करूँ, यह कहा का इंसाफ है, मैं तुझे नहीं जाने दूँगा पागल मत दो रमेश, यह तो तरह करके बात हुई थी, है ना, कसम खाऊ यह राज किसी से नहीं कहोगी मुझे भी साथ ले चल राजा, तुम तो पच्चों से भी गए गुजरे हो रमेश, अगर हम दोनों चलेगे तो यह जगडा कैसे हल होगा रमेश, हम दोनों तो इस घर को आबाद देखना चाहते हैं, बरबाद नहीं करना चाहते मैं तो जगड़े हो कि तुम मैं तो दोनों के लिए ने चुब नहीं दरेखता देखने मेरे चुब ने चुब नहीं धरुदे था देखने, यह दिवारों के बहर चले जने से रिषता थोट जाता है अमने कहा वार्य मारी तोबारे साथ वो इशा तो आए तो आए पाइए बुझा तुम पर विच्वास नहा बाग्वान तुम नहुश तो का दिया करें 2 1 2 2 3 1 2 1 प्रफ़र के दो सकतती ही, कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो अ माद On कर दो कर दो पिंग एबागा गांटा यहा जो करे दो पाडाशी थो प्लाशी एवागा करें। हुआ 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 धने के चार्ण है नहीं पहने हैं अधिंडी अधिशन लोभा खोड़ कि अशबार खोड़ को भी अधिशन अधुल है सबस्क्ता है कॉपायब है भी अल्टी कोदो अधिशन खोड़ कि अधिशन मरे फिस्ति करियो ज़या आधि तावडिया! लिजने को भाया! तब्ले नशिए तफदील हारे! लगाये महरान! लगाये महरान! क्यों लग जुआ किलाई? तुम लुग जुआ केलने जुआ मैं भी जुआ केलूंग, मैं भी जुआ केलूंग माल पानि हूये, किसे माया ऐसी चले आये मार पानी, यह तो ठाकूर जस्वन का लगा है, जुआ खेल रहा है हाँ वही है, कल ही मैं जाके ठाकूर से कहूँगा, जरूरूर। तुम लग समझ देखें, मैं बहुत बड़ा जुआ रहा हूँ, मैंने शराब पिये न, मैं जुआ केलूगा, बलो कॉन-कॉन से बढ़े, बलो कॉन-कॉन से बढ़े, ज़कोरी, पुष्पावती, महिला, महिला पे रुपया तो क्या, दिल लगा दूगा, दिल, कर दो, जब मुला भोफ ठ процे लिए? बेलिया, बेलिया . भीगी सि पहारो में तुमने इशारो से, दिल मेरा डिल मेरा लेलिया देखो जि हजारो में तुमने इशारो से, दिल मेरा dlेंलिया . बेलिया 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 चान का छल के पैमाना चान मेरे मसकाना प्यार का जा मूँ पिलाना जलना जाए जमना धूंके राथ कहे हाथों में हाथ देहे निल का गन तले आ धूंके राथ कहे हाथों में हाथ कहे निल का गन दले आ बेलिया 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 ये जिती पहारों में तुन्ने इशारों से दिन में रही में फेमिया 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 हुआ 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 मैं तो चन्धा से घुरी बात सुनो जरा छुरी प्यार करूँ चुरी चुरी डाल के मैनों की जुरी हमने तो जान लिया तुमको पहचान लिया दुनिया जले तो जले या हमने तो जान लिया तुमको पहचान लिया जनिया जले तो जले या फेमिया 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 देखो जी हजारों में तुमने इशारों से दिल मेरा दिल मेला देलिया बेलिया, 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 बेलिया क्थिक्ण थो कगाहन जोर थी कमान मेर्बाद मेरलोपकेदर नहीं का थे है कुछ वट 설 के बात कर यर फाई कि दो एक दो आला और मैं! ओवा पसा! पुरिय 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 पुरिय! वे, शालो अघजिँ जा प्यास, प्रॉरिय पुरिय! पुरिष परीप, पुरिष, पुरिष, और अरीप, तुम जानते क्या, तुम क्या खूर्ष तök. राज अभी तक नहीं आया, अरे सुख्या, चोटे सरकार को बुला न? मालकीम, छोटे सरकर तो कमरे में नहीं है, मैं अभी अभी देख के आ रहे हूँ ये सुबा सुबा कहा चला गया, तुमसे कुछ कहा बेटे मा, मुझे भी नहीं मिला सुबा से हलो, हाँ, मैं ठाको जस्वन सिंग बोल रहा हूँ क्या, राज ने शराब पी, क्या कहते हूँ, जूबे पकड़ा गया, और और सुक्त खावला तो बंद है ठीके, मैं भी आख़ो क्या बात है, इंस्पेक्टर में फोन किया, राज ने शराब पी, जूबे पकड़ा गया, और सुक्त हावला तो बंद है नहीं, मेरा राज ऐसा कभी नहीं कर सकता, यह हो नहीं सकता, यह नहीं हो सकता नेकिम उसके पास अतना रुपे आए कहांसे मालिक, मालिक क्या हुआ घजब हो गया मालिक, तुझोरी तुटी पड़ी है और रुपिया गायब हो गया राज हवालात में बन था राज जुए में पकड़ा गया अच्छा क्या हुआ अजी क्या हुआ पाप कच गया रुकमनी अब मैं चैन से जिंदगी बसर कर सकूँगा जस दिन का बरसूं से इंतिजार था अज भूती ना पहुंचा है तके की हांदी गई, कुते की जात पहचा दे गई अरे वाँ बगवान वाँ तेरे आद देर हैं अंधेर नहीं है मैंने ही मास, इसमें किसी और कहा थे जरूर किसी और कहा बडे ठाकों ठीकी कहते थे एक दिन खून बोलेगा और जरूर बोलेगा रुकमनी बोला और खूब बोला ये लो मेरी अमूटी भी ले गया ये गलत है ये सम गलत है तुम जाओ उस उचुड़ा के लाओ चुड़ाने की जरुवत नहीं उसे वही मते तुम नहीं नहीं तुरी है जा बेटा जल्दी से उसकी जमानत दे आ जा जल्दी जा रहा तुससे ये भी कह देना कि उसके लिए इस घर के द्रवादे हमेशा के लिए बंद हो चुके अगर इस घर में कदम रखा तुम इसे गुली मार दूगा तुम खड़ा क्यों है जाता क्यों नहीं उसन मेरे दरियावाले मकाम में रहने को कैसे ना जा समझा ना जा जब दूपी ये बंद वाद ये क्या हो रहा राजा राजा ये सब क्या हो रहा है रमेश घर छोड़ना है न ये तो सिर्फ इप्तता है बहुत कुछ करना होगा ये लो, दरिया महल की चावियां, मा ने कहा है तुम वही रहा, मा ने कहा है, राजा अधित्तिक, मुझे माप कर दीजे, मैं आपको डॉक्टर के पास ले चाजिए, चलिए तुम मुझे डॉक्टर के पास नहीं जाना, मैरवानी कर के मुझे घर पहुचा दीजे चलिए मैं कहते हूं मुझे डॉक्टर को बुला लेने दीजे मैं अभी आईए ने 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 मुझे छोड़के मत जाईए मैं अकेले नहीं मरना चाहता यह चोटवी कमवक्त कहीं अंदर ही लगी है डॉक्तर वक्तों की समझ में नहीं आएगा यह सब मेरा ही कुसूर था मुझे माफ कर दीजिए यू मत कहिए ऐसा तो होई जाता है लेकिन सुनिये मुझे तो यहां कोई भी नजर नहीं आता आप यहां रात तो अकेले कैसे रहेंगे एक नौकरय कमवक्त कहीं बाहर गया होगा अच्छा जब तक वो नहीं आ जाता मैं ही यहां ठेड़ती हूँ देखिए कृपा करके मैं देखती हूँ नवकर कहा है जब कड्ल माँता को पालनी मुझे कयाना था अच्छा बपिलाथ critic लेजिए क्या हुआ मालिक, क्या हुआ सर्कार वो आपका नौकर आगिया मालिक कुल्व माची पीवक चलाजा पक चलाजा क्या कहा मालिक अच्छा अच्छा अब मैं जाती हूँ कल फिर हाल पुछने आओंगी कदे कहिंके जा एकनी देर मरा वहा था कुछ देर और रहा जाता तो क्या बिगरता तेरा जाता दूद का दूद, पानी का पानी मिरासी गया मिरासी का भान जा रहा सब जूटे हैं सब बेमान हैं बस वही तो एक नेक है और पुलिस वालों ने उसे यूँ हवाल आतर बन कर दिया था क्यों मैं कुछ नहीं जाना तुम बड़े ठाक और के यहान नहीं जाता जब तक मैं अपनी आँखों से नहीं देख लू मुझे विश्वास नहीं हो सकता खड़ी क्यों हो जा अपनी आँखों से देख लो मेरा राजा मेरा राजा ऐसा नहीं इसलिए कर दो आयो शम्भू यह जो बता याद है ना जिए अजिए बात क्या है रोक्यों रहे नड़े नाले, अचिया नाले, कुछ! Suni? मे? Suni? Suni? अचिया नात में बाल चला गया था Suni, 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 ठेरियो तो वीबी-जी, देखे Suni, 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 Suni देर्यागी, शんとरते नायराज होगी मानता व exh 맡 ये फुश्यों को बहुध-भगाती है देखें तीन दफा भगवान भी माफ कर जये ता आप एक बार भी नहीं करती है हद जूओ मेरे रास्तर से गल से धोग रचा राख रहा है मर रहे थी गुलकु ठीक कहती है आप, खालब तो कुछ ऐसी है आपनी शेरम नहीं आती आगई, वगर आपको इस गरीब पर दया नहीं आती आगई, ही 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 कार खाली किजिए खाली है, चार उतरफ भगवान की दया है, चलिए मैं किसी और से नहीं, आप से कह रही हूँ, तश्रीफ ले जाएए अजी तश्रीफ ले जाने के लिए तो यहां बैठा हूँ, चलिए जल्दी कीजिए, गाड़ी चलाएए कहां जाना है आपको मन्जिल का तो पता है, रास्ता नहीं जानता, ले चलिएगा कौन से मन्जिल है, जहां मस्ती भरा समा हो, हर चीज जूमती हुई हो, जमी आस्तमा, तुम मैं मस्ती भरा है समा, हम तुम है दोनों यहां आखों में आजा, दिल में समा जा, जूमें तमी आस्तमा मस्ती भरा है समा, हम तुम है दोनों यहां आखों में आजा, दिल में समा जा, जूमें तमी आस्तमा मस्ती भरा है समा हाहा! दिल में आज चुपल जी पाहों में बाहें डालो जी गिर न जाएं समल जी ठीकी हवाओं में ऐसी फिजाओं में भोश मुझे है कहा मस्ती भरा है समा कम तुम्हें दोनों यहूं आखों में आजा दिल में समाजा जुम्हें दमी आत्मा मस्ती भरा है समा प्यार से प्यार सजाएं चल्दू मन की प्याद गुठाएं चल्दू प्यार का राग सुनाएं चल्दू दिल का साज बजाएं चल्दू पंची भिगाएंगे सब को सुनाएंगे तेरी मेरी नाच का मस्ती भरा है समा हम तुम है दोनों यहां आखों में आजा दिल में समाजा जुमें दमी आसमा मत्री भरा है समाज भरा है समाज बाग बाग समाज लागे तुझे से नेना ये तो वही कले वाला है जिसने हमको जेल में भीजा था अरे शंकर उट यार अरे जोने बेवाई जोने का मौका नहीं है बंदू दुश्मन को बराबर करने का वक्त आगया चल उट ये ये हाथ निकल जाएना कम बकद चल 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 अरे चल यार ले तो ये चला जाएगा तो बला अपट नाजा नाजा क्या हुआ अरे क्या हुआ क्या हुआ जबो रहा उजने हिदर थार जा मैं इसको निपट लेता हूँ चलो, चलो. तो इहां भी पहुचके, हाँ. कांब किए किसन, किसन, मैं जा रहा हूँ, तुम इसको बराबर करना हा, छोना मत, मुझे इसने बहुत मारा है किसन, आपका, है इस बार्च खोर दिया, भी निवटना हुरा कैसे रहे है अच्छी आच्छी आच्छी आश्य तुम्हें मेरे काम करना होगा क्या काम मेरे साथ मिलके शराबी बनना होगा मैरे मतलब शराबी के अक्टिंग करने होगा वो और जो आ रही है न, वो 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 अपने भतीची को मेरे गले मढ़ना चाहती अगर तुम मेरी मदद कर लो तो हमेशा के लिए पीछा छोग जाएगा यह परत है, तो देखो मैं कैसे आक्टिंग करती हूँ चला मुलेख सी होँ शाड़ा! किसने पुकारा? कोई ने, कोई ने Í負, sì, । यारो खता को माफ कर मैं नशे मेहू शी शें मेर मैं मैन नशाघ में नशें मेहू ये क्या है। सरापिय इती सरापिय बादकर बादकर या लो बाक्वास अगर ये बाक्वासे तो deste ужं आप 시म बाक्वास Rodriguez ऑको के शागर हलके गुलाबी उनका सा साकी मुच्छा शराबी रोजा! कैंपे मुहाफद रक्षा नजर में मैं भी शराबी, वो भी शराबी लो लो प्याँ बेशरम कर नहीं आते तो जर्शे बाते कर शरम नहीं आते चर्ण नहीं आते तो मुझसे लड़ेगी? मैंने अभी अभी डो गुंड़ों को यू बाहर पड़े रिया गुलने के बची, और मैं तुझे बाहर पड़ेगी अरे, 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 अरे चैलेंगी जो, बचाओ तेया, बचाओ, बचाओ फिर कभी इदर आई, तो जान से मार डालूँगी मैं पूछती हूँ, कौन थे ये लड़की मुझे क्या मारूब शास्ते में गुम रही थी, मैं उसे पकड़ रहा हूँ बेशर्म शर्म नहीं आई तुझे मार को यह नादाला दिखाते हूँ मुझे क्या मारूब तुम बेवद चलिया होगी पत्तमीज मेरे सामरे ऐसे बाते कहता है यह मैं तोड़ी बोल रहा हूँ यह तो मेरा खुन बोल रहा है एक नत्तकी का खुन खुन और मेरी परवरिश मेरा दूद नहीं बोला इसमें तुम्हारे दूद का क्या दोश मेरा खुन ही ऐसा है जाओ मा जाओ, मुझे इसी जिन्दगी बसक करने तो सबने कहा मगद मैं नहीं मानी मेरी ममता नहीं मानी तुम असलियत को मानना ही नहीं चाहती, तो मैं क्या करूँ दुखी क्यों होती जाओ जाओ, खुशिया मनाओ तुम्हे तुम्हारा असली बेटा मिल गया तुम्हे ये भी तो देख लिया कि एक नाचने वाली की अवलाग का उनन में जाओ, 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 जाओ जाओ मैं त्रा मुमें देखना नहीं है फौर यॉटार झाट मुटाट पुटार पुटार झाट फुटार पुटार आओ आओ ठकुराइन आओ मिलाइन से पूट से पढ़ गई कलेजे में ठंडर बोलो हाँ बोलो तुम तो एतनी खुश हो कि तुम से बोला भी नहीं जा रहा था क्या कर रहा था तुम्हारा लाजला भगवत गीता का पाठ कर रहा था या रंगलिया मना रहा था बस और कुछ नग कहिए अब तो दूसरों की जबान से उसकी तारिफ भी नहीं सुन सकती क्यों ठीक है मैं आद मेरी आखोने जो कुछ देखा भगवान किसी दुश्मन को भी हाँ ठकराईन आज तुम्हें पता चल गया हीरा और पत्थर किसे कहते हैं मैं ना जानके थी कि मेरी उम्मीदों के महले इस तरह मिट्चे में मिल जाएंगे अब आप जाहिए बड़े टाकों से हरमेश के शादी के बाद बक्के कराईए जाहिए तो तुम आ गए रास्ते पर चलो अच्छा हुआ सुबह का भूला हुआ अगर शाम को घर वापस आजाए तो भूला नहीं कहलाता हूँ क्यों मानते हो मेरा तजुर्वत मैं बार बार कहे रहा था एक दिल खून बोलेगा और जरूर बोलेगा अब बोला की नहीं हाँ भले ठाकों भगवान के दयारे सब उसी बड़ चल गई लेकिन अब मंगनी के दस्म पूरी करो ना जस्वन मंगनी व्याद होनों हुए समझो लेकिन मैं सोच रहा था रमेश को एकाद मौके के लिए भेज देते तो अच्छा ही था क्यों भाई जस्वन बात ही है दोनों नहे जमाने के हैं शादी से पहले एक दूसरे को जान ले चाहां तो अचा ही है अचाहां जब है तु यहां क्यों आया अधार प्रया स्फो और चली देसी के ऐ। तुम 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 पिताजी क्या अंगूर्टी अरे चोरी नहीं मैने शराब भी पी, हां, शराब पी, जुआ खेला घर में जितने सबको गालियाँ दे चला जा रहा है, समझता जार चना? सबको गालियाँ? चोरी की? हाँ, ममा शराब पी? हाँ, ममा जुआ खेला? हाँ, ममा सब को गालियां दी हाँ मामा जीते रहो बेटा जीते रहो तू ही मेरा असली भांजा है अपने तो खांदान की खासियत ही है जिस ठाली में खाओ उसी में छेद करो कले ये से लिट्या जाता है आए इस खतर तेरा तसवर कभी पढ़ जाता है आई ना देखो तुम तेरा नजर आता है आहा… आहा, जाने के साचा तू कियारे जाने के साचा तू कियारे ता मरिया जालू, जाने केसा जालू किया दे ये बात है जाने केसा जालू किया रे ता मरिया जालू, जाने केसा जालू किया रे तेरी बिना तो हमें नित बिनाते तेरी बिना तो हमें नित बिनाते जानी रत है मेरी जान खबराती जान खबराती जाने केसा जालू किया रे जाने केसा जालू किया रे जाने केसा जालू किया रे इधर तो आ इधर तुआ मिरे राजा तुछे हमारी खसम हो तिरे बगेर भना जैसे जी सकेंगे हम तिरे बगेर भना जैसे जी सकेंगे हम जाने के साचा जादू किया रे बेर दी बालों जाने के साचा जादू किया रे जाने के साचा जादू किया रे समर्या जालों जाने के साचा जादू किया रे माई आज तेरा दूसरा बेटा नजर नहीं आता सुख से तो है न मrant कर दो वे माई हो वाल मैं लुड्प मैं लुड्ड हुआ एंट अच्छा माई, अब मैं जाता हूँ, भगवान तुम्हे शान्ती दे शान्ती तो तू ले गया है पगले, अब तेरे मिना शान्ती कैसे बैटा, राजा, मा, मेरा राजा, मेरा राजा मा की सेवा तो करता नहीं, उल्टा उसे परिशन करता है तुझे मा की याद नहीं आए दुनिया में इंसान सब कुछ भूल सकता, पर अपनी मा को नहीं भूल सकता अपर मेरी मा, मेरी मा तो तो क्यों चला गया था अपनी मा को छोड़कर बोल, फिर जाएगा, जाएगा राजा, तेरे बिना ये फिर बड़ा सूना लगता देखना, क्या हालत बना रखी इसने ये कपड़े तेरे पहनने के है ये सब तुम्हे देखने के लिए मैंने किया है तुने कहा था ना, कि तु मेरी सूरत भी नहीं देखना चाहती तो इसका क्या हो मा तुम्हे देखे मेला मुझ से रह नहीं जाती मेरी बात का बुरा मान क्या मैंने मारा, इसलिए रोड़ गया है तु पगली, वक्त पढ़ने पर साय भी साथ छोड़ देता है लेकिन मा, हमेशे अपने बच्चों को सीने से लगाया रखती है, मेरी लाल सुना था दुराई स्पिता जी बेटा मा पढ़े ठापर राजी हो गया ये कौन है पिता जी, बुजर्ग जोती श्विद्या जानते हैं मा इन से कुछ पूछ रही थी अच्छा क्या कहते हैं सादू महराज कहते हैं हमारे दो बेटे ही कलब, बिल्कु कलब हमारे एक लड़का है उनी को कौन टाल सकता है बाबा थेरो इन से कुछ क्याओ वाँ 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 पाजी, निकल जा, निकल जाज कर से, फिर कभी इस घर में आय तो तेरी लाश ही जाएगी यहां से, जाओ! रमेश, अच्छा हुआ तुम आ गए, अरे सुन्दर, आशा बीट्या को भेज दो, जी बहुत अच्छा माली, आजकल शादी से पहले थोड़ी जान पहचान हो जाए तो अच्छा ही रहता है, क्यों, तुम्हारा क्या ख्यान है? जाचा जी, आप तो हमेशे इम्तिहान लेते कभी आप इम्तिहान देते भी हैं? नहीं, मेरा ये मतलम नहीं था, ये तो तुम लोग आजकल आजादी का जंडा लिये घूम रहे हो, अरे हमारे जमाने में तो लड़कियां चार दिवारी में बंद रहती थी, और मर्द अगर अपनी बीबी की शकल देखना चाहे, तो फे आजकल कर जाते थे, पूछ ले ना जस्वन चाहा, पिता जी से क्या पूछू चाचा जी, आप लोगों के जमाने में तो असली घी था, हाँ, मैं आजकल जड़ा नकली से डरता हूँ, लो आशा आ गई, आओ बिट्या, आशा इन्हे बाचाना तुमने, ये है रमेश अपन जस्वन का लड़का, नमस्त, बैठो बैठो बैठा, बैठो बैठी, बैठो, क्यों आशा देवी, आपने अपने पुराने शहर घून कर देखा ये नहीं, काफी बदल गया, जी, अवे तक तो नहीं देखा, तो फिर चलिए न, मैं आपको सब कुछ दिखा लाता हूँ, से काम, आए महमान की बात नहीं टालते, जाओ घूमाओ, जाओ वरता जाओ, ज़सत जाओ, क्या बात है? गाड़ी क्यों रुक वारा हूँ? मेरा दोस्त नहां रहता है, बहुत अच्छा दोस्त है, मैं उसको आपके साथ मिलाने चाहता हूँ देखिए, ये जगा मुझे कुछ अच्छी नहीं लग रही है आशा दीवी मैं एक मिनट में आए, अब दीव आशा अरे, तुम यहां कैसे? मैं? अरे वा, तुम्हें देखकर ही तुम एने गाड़ी रोग दी, आवा बैठो तुम यहां कैसे आए? जल्दी आओ ना यहां? तुम आते हो या नहीं, जल्दी आओ एक जमाना था जब प्रच विराज संयुकता को लेकर भाग गया था और आज जमाना यह है के संयुकता किती विराज को लेकर भाग रही है चल्दी आए आए तस्युक लाइए मेरे मामा है मामा अमा सभी मिल जाएंगा आप अंदर तो आया सरकार चलिया ना में में मामा चलिया ना सरमाते क्यों है अबार भाए वालेकुमसलाम गाली का गई आशर क्या देख रही हूं तुम ही ये इन्सान को क्या हो जाता है आशर चंद दिन पहले मैं तुम्हारा कुछ नहीं था तुम भी मेरी कुछ नहीं था और आश देखो हम दोने एक दूसे से अलग नहीं रहना चाहते है बताव इसा क्यों हो जाता है ये तुम्हें खुद भी नहीं जानता आशर एक बात पूछू कभी तुमने ये जाननी कोशिश की है कि मैं कौन है क्या करता हूँ, कहां रहता हूँ नहीं तो और अगर मैं तुम्हें ये बताउँ कि मैं एक अच्छे खांदान का ललका नहीं हूँ मैं बुरे महलनों में रहता हूँ मैं बुरा आद्मी हूँ होगे तुम तु हर बात मज़ात में उड़ा देती हूँ मैं सच कह रहा हूँ, आशर मैं तुम्हे अपनी असलियत बताना चाहता हूँ मगर मैं जाना नहीं चाहती तुम जो हूँ जैसे भी हूँ मेरे हूँ अच्छा तु बात पकी बिलकुल पकी हाँ बैठातु कल हम लोग लगकी को ठीका लगाने आ रहे है मैं सब तैयारी कर लूँगा आशा कैसी हो बेटी अच्छा हाँ बैठातु आप मैं चला पीता जी चाचा जी किसकी मंगनी की बात कर रहे थे मैं आपको इतना ही भार लगती हूँ नहीं नहीं मेरा ये मतलब नहीं था लेकिन तु तु जानती है आशा कोई बेटी हमेशा के लिए बाप के गंड़ी रहता लेकिन पीता जी मैं मैं भी शादी नहीं करूँगी ये क्या कह रही है कल तो वो लोग टीका लगाने आ रहे आपने ये फैसला करने से पहले उसे पूछतो लिया होता बस इतनी सी बात से नाराज है बेटी अगर तेरी ये शादी में आज करता तो जरूर तेरी राह लेता लेकिन ये बचन तो मैं तुम्हारे पैदाओने से पहली दे जुका था तो आपने मेरा बेहा भी तब ही कर दिया होता जब मैं गुडियों की शादी रचाया करती थी उस खेल के साथ मैं ये खेल भी हज कर सहलेती पराज तुम्हे अपना भला बुरा खुद समझ सकती हो इस शादी में भी सब भला है बेटी रमेश अच्छा लड़का है और खांदान भी बराबरीका है लेकिन पिता जी मैं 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 तो किसी और को चाहती हो क्या? क्या कहा तुमने? कुछ नहीं, आज तुमने मेरी गर्दन शर्म से जुका दी क्या मैंने तुझे इसलिए तालीम दी थी इस खांदान के इज़त को सरेबाजा निलाम कर भी बेज़ती मैंने इज़त नहीं बेची है अगर आपके ऐसे ही विचार थे तो आपने मुझे इतनी उची तालीम क्यों दी? हाँ, उची तालीम इसलिए दी चाती है कि खांदान के पुराने और पावित्र उसलों को तो दो बेशाम बनके बाप के साथ जबाब लड़ाओ मैंने सची बात कही है आपके अपमान तो नहीं किया? नहीं नहीं, तुने मेरी इज़त बढ़ाई है खांदान का नाम रोशन किया है आपको खांदान की इज़त का बहुत खायल है लेकिन अपने लड़की की जिन्दगी का कुछ भी खायल नहीं तेरी जिन्दगी का कुछ भी खायल नहीं तो तुझे इतनी उची तालीम देता इतना नाजोर से पालता लेकिन पिताजी मैं कुछ नहीं सुनना चाहता अपने खांदान की इज्जत के लिए आउलाद तो क्या खुद अपनी जान में चावर कर सकता हूँ यह मंगी होगी और होकर रहेगी जाओ कर राजा तो कि अपने खुछ खबरी सुना रहा हूं आपनी मंगनी है उसी इंग्लेंड लिटें से हां क्या तुम्हारी मंगनी हो रही है अरे वाह पधाईयो रमेश बहुत बहुत बधाईयो तुम कल आ रहा हूँ ना अपना रहा हो ना नहीं ने रमेश, तुम तो जानते को मैं वहाँ नहीं आसकता, मगर सुनो, मैं दूर से देखने आपूँगा तु फिर वादा रहा? हाँ, हाँ, सच करता हूँ, वादा करता हूँ अच्छा, अच्छा रमेश की मंगनी हो रही, कितना अच्छा जहान वाले, तिरे भर चरा, जलते हैं हाँ, हमारे दिल में, मगर दिल के दाग जलते हैं लुटी जिन्दगी और गम मुस्कुराएं तेरे इस चहाते हम बाज आएं लुटी जिन्दगी और गम मुस्कुराएं तेरे इस चहाते हम बाज आएं लुटी जिन्दगी गले हमसे मिलकर खुशी रो रही है गले हमसे मिलकर खुशी रो रही है चमन हस रहा है कली रो रही है चमन हस रहा है कली रो रही है धने एक पल में कहारों के साए तेरे इस चहां से हम बाज आए लुकी जिन्दगी गिरी बिजलियां घर बनाने से पहले जला शियाना सजाने से पहले जला शियाना सजाने से पहले आए अजब है जमाना बना कर मिटाए तेरे इस चहां से हम बाज आए लुकी जिन्दगी आर गम मुश्कुराए तेरे श्चहां से हम बाज आए लुकी जिन्दगी लुकी जिन्दगी और आज होगे संदी मालिक रानी बीटिया तो आने सिंकार कर रही है क्या हा मालिक जस्वन मैं अभी आता हूँ आप ठेड़िये मैं जाती हूँ मेरी बहु जरूर शर्मा रही होगी ऐसे मौके पर बाप नहीं मा बेटी को लाया करके है अरे खुशी के समय रोया नहीं करते बेटी अरे आप तुम जिसे मैं अपनी बहु बनाने के लिए आई थी छाकुर हरनाम सिंग की लड़ी विजाए से यही सीख कर आई ही मैं अभी जाकर पूछती हूँ क्या असली नकली के इंचहन लेने वाले पहले तुँ खुद बता तेरी आउलाद असली है या नकली मा तुझ जैसे हवारा के मुझे मा शक तुभी शर्मानी चाहिए हर्जा मैं आपसे अपनी इज़त की भीग मागती हूँ मा इज़त और तेरी उसे तो तुने एक बतल शराब के बदले में बेच दिया है बेच शरब मैं सच कहती हूँ मा मेरा इदवार करता मैंने शराब नहीं पीटी तो क्या मैं जूटी हूँ मेरी आँखोने जो कुछ देखा वा सब जूट है वो सब तो हमने अपने प्यार के लिए किया था सच मा हम दोनोंने डूंग रहा चा था मा डूंग रहा चा था क्या कह रही हूँ मैं सच कह रही हूँ मा उन्होंने मुझसे कहा था कि तुम अपनी भातीजी से उनकी शादी करना चाहती हो और अगर हम लोग शराबी के अक्टिंग करेंगे तो तुम अपना इराधा बदल दोगी उसने मुझे भी दोखा दे दिया अब तुम ही फैसला करो मा थोड़ी देर की बेशर्मी ठीक थी यह जिंदगी भर का रोना अब मुझे ठीका तो लगाने दे नीचे सब लोग इंतजार कर रहे है यह सब सुनकर भी तुमने यही कहा घबरा गई बेटी अब मैं तुझे ठीका राजा के लिए लगाओंगा रमेश के लिए नहीं लेकिन यह सब कैसे हो सुनता है पगली, राजा भी मेरा ही बेटा है आपका बीटा? अहाँ यह बड़ी लंबी कहानी है फिर कभी सुनाओंगा मा, मेरी अच्छी उमा अच्छी लंगा अच्छी इवाँ अच्छी आपका अच्छी नहीं अच्छी इटाथा बेटी अरे तुझे आज हुआ क्या है है मामा मुझसे आज नहीं बजाया जाएगा छोटे उस्ताद आप से कोई मिलने आए है मुझसे आप क्या कर रही हैं अरे ये आप आप क्या लगा रखी है आज मिलने की बार थी ना तुमने ही रख सके मैंने रख ली अच्छे खासे लग रहे हो देखे देखे थेरो जीजर देखने तो दो तुम यहां कैसे आई आज मैं बहुत खोश हूँ भला बताओ तो क्या बात ही सकती है तुम यहां नहीं आना चाहिए था बड़ी मज़े की बात है तुम तो सोच भी नहीं सकते अच्छा बाबा हाथ नहीं लगाती भागते क्यों हो वो बात बताती है मेरी किसे से मंगनी ही खुझती है जनता हूँ बधाई हो कैसे मालूँ मैंने देखा था मुबारक बात उस उत नहीं दे सका इसलिए अब दे रहा हूँ यह तुम क्या कह रहे हो भाग्यवान हो बड़ा घराना है और रमेश के तुम अच्छा लड़का है यह जूट है सब गलत है मान तुम्हें किसने बताया कि मैं कौन है बड़े बन रहे थे ना माने मुझे सब कुछ बतातिया है मैं सब कुछ जान गई हूँ तो जो बात रह गया वो भी जान लो मैं तुम्हार साथ शादी नहीं कर सकते क्यों नहीं कर सकते क्यों जानती हो कि तुम कौन है, एक बहुत बड़े घराने की लड़की और मैं एक नाशने वाली के आउलाद, कोठे का तबल चीए मैं नहीं मानती है, तुमने कभी मेरे बारे में जानना नहीं चाहू, आओ मेरे साथ अपनी आथों से देख लो कि हम कौन है, क्या करते है, किस दुनिया में रहते है, आओ मेरे साथ देखो, इसे कोठा कहते है, यहां मुझरा होता है, बड़े बड़े रईस खांदानी राप के अंधेरे में यहां याशी करते है यहां जवान लड़कियां पड़ाय मर्दों के सामने नाच-नाच उनका दिल बहलाती है और जानती हूँ, मैं क्या करता हूँ, उनके साथ तबला बजाता हूँ और जब यह मन चले उनके अदाओं पर फिदा होकर चांदी के सिक्के फेकते हैं, तो यूँ अदब से सर छुकाता हूँ बस करो, भगमान के लिए बस करो, अब मुझर सुना नहीं चाथा बस? अब जानती हूँ क्यों तुम्हारा और मेरा मिलाप नहीं हो सकता कहां तुम और कहां मैं इस गंदगी है तुम यहां से चलो, मैं तुम इस गंदगी से दूर ले जाओंगे मैं कहां जा सकता हूँ मेरा तो यही घर है, यही ठिकाना हम जैसे इसे छोड़के भला और जा ही कहां सकते हम ठेरे नाचने वाले, गाने वाले समाज में हम जैसों की और कोई जगा नहीं, इतना भी नहीं जानती हूँ मैं इतना ही जानती हूँ, मैं तुमसे प्रेम करती हूँ प्रेम? मुझसे? हाँ, मुझे और किसी की परवा नहीं मैं तुमसे प्रेम नहीं करता हूँ यह जूट है, सब जूट है मेरी कसम खाकर कोओ, कि तुम उसे प्रेम नहीं करते रखो सर्थ पहाँ, और कोओ कि तुम उसे प्रेम नहीं करते कोओ, तुम नहीं कहते क्यों नहीं तुम लोग समझने के कोशिश क्यों नहीं करते यह मेरे प्रेम का सवाल नहीं मेरे पिताजी उनके खानदान की इज्जत का सवाल है आशा आशा तुम उस घर की आमानत हो तुम्हे बहु बन कर उस घर में जाना है आशा मैंने आज तक जो कुछ भी किया मैं उसे मटी में नहीं मिलने दूँ है आशा मैं चाहता हूं किसी तरव घर आबाद हो जाए मैं उसे रोशनी में जगमगाता हो देखना चाहता हूं लेकिन उस घर के जगमगाने से तुम्हारे घर में तुझाला नहीं होगा घर में नहीं आशा मेरे मन में होगा यही एक आरजू है जो पूरी हो जाए यह भी पूरी नहीं होगी अगर मैं उस घर में कभी बहु बनके गई तो मैं तुम्हारे ही पतनी बनके जाऊंगी आशू भरी है यह जीवन की राहे कोई उनसे कह दे हमें भूल जाए आशू भरी है यह जीवन की राहे कोई उनसे कह दे हमें भूल जाए आशू भरी है वादे भुलादे कसम तोड़ दे वो वादे भुलादे कसम तोड़ दे वो हालत पे अपनी हमें छोड़ दे वो ऐसे जहां से क्यों हम दिल लगाए कोई उनसे कह दे हमें भूल जाए आशू भरी है बर्बादियों की अजब दास्ता हूँ शबनम भी रोए मैं वो आसमा हूँ तुम्हें घर मुबारक हमें अपनी आहे कोई उनसे कह दे हमें भूल जाए आशू भरी है ये जीवन की राहे कोई उनसे कह दे हमें भूल जाए आशू परी है आज मेरे पाउं टग मगा गए मनजल के इतने करीब लाकर अप कौनसा इंका हम ले रहे है माप बाप घरबार को छोड़ने की हिम्मत तुमने दी दुनिया भर के दुख सेहने की ताकत तुमने दी बस अभ इतना और करतो आशा का मोँ मुझ से छीन लो किसी तरह मुझे उससे तूर करतो वो रमेश की दुलिन बन कर उस घर में जा रही जिस घर को आबाद देखने के लिए मैंने अपने भाई को धोका दिया थोड़ी सी ताकत और दे तो मालिक के हस्ते हस्ते मैं आशा को बहू बन के देखे रमेश रमेश मेरे भईये अच्छा तो उस दिन दिया तुमने भुजाया था मुझे धोका देने वाले भगवान नहीं तुम थे रमेश अच्छा हुआ भगवान इतना अन्याई नहीं निकला उसनो मुझे ठीक वक्त पर भेज दिया वरना वरना तुम्हारे यही प्याराश्या तुम्हारे दिन से भी खेल जाता क्या कह रहे हो रमेश तुमने ऐसशा कौन सा कुनाय किया था जो तुमसे घर शिं कॉन कहता मेरा भाईया मुझे प्यार नहीं कुरता तुम जिनके चरण पकड़ने आई मैं उनी चन्नों की सोगन खाकर कहता हूँ जिसका जो हक होगा उसी को मिलेगा रमेश चैचा जी रमेश तुम इतनी राद गई यहां कैसे? मुझे आपसे एक बात कहनी है हाँ हाँ कहो मैं हाँ हाँ चैचा जी मैं कहो क्या बात है बेटा मैं आशा के साथ चादी करना नहीं चाहता हूँ ओहो जरूर आपस में जगड़े हो तभी तो कहो आशा इतनी उदास क्यों है आउ रमेश शूला करा दूँ नहीं चैचा जी ऐसी कोई बात है तो फिर क्या बात है क्या मेरी बेटी पसंद नहीं मैंने आपस ऐसा भी तो नहीं कहा ऐसा भी तो नहीं कहा ये भी नहीं कहा वो भी नहीं कहा आखिर बात क्या है बस मुझे इतना ही कहना था मैं ये शादी नहीं करूँगा रमेश तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है शादी भी आख कोई गुड्यों का खेल नहीं कि आज खेला और कल तोड़ा मैं मजबूर हूँ चाचा जी चुप रहो ममी के वक्तुमारी मजबूरी कहा चली गई थी पहले इंकार करते है जस्वन कहा है मैं वे उससे जाकर बात करता हूँ पिता जी से कहने की क्या जरूरत है शादी मेरे साथ हो रही है और मैं इंकार करता हूँ तुम शादी नहीं करोगे तो क्या मेरी लड़की घर बैठी रहेगी ये तुम मुझ पर आइसान नहीं कर रहे थे मैं तुम पर तुमारे बाप पर तुमारे खांदान पर आइसान कर रहा थी जशा जी हाँ हाँ वो तो हन्नाम सीन ने अपनी दोस्ती का फर्द अदा किया था जब सारी बिरादर ने जस्वन से कहा था कि कोई उसके घर लड़की नहीं देगा उसक्त मैंने उसका हाथ थाम लिया था और आज उसी के अउलग मेरी नाग काटने पर तुली हुए तुम सब कभी नो, मिखल जाओ यहाँ से, जाओ पिता जी पिता जी पिता जी पिता जी पिता जी पिता जी हलो राजा, मैं बेने जी नर्सिंग होम से बोल रहा हूँ समझे के नहीं, नर्सिंग होम हाँ, समझ गया लेकिन यह अस्पटाल का क्या मामला है एक आदमी बुरी तरह से जखमी हो गया है तुझे उसे खुन देना पड़ेगा खुन देना होगा? अरे किसे खुन देना होगा? रमेश, तुम साफ साफ क्यों नहीं बताते है ओफ ओफ तुम समझता क्यों नहीं यार तु यहां चला या नगल दी हाँ हाँ आता हूं लेकन sister, मेरे पिताजी कैसे है? don't worry, उनको खुन दिया जा रहा है Mr. Raja, कल सुबह आप फिर आजाएगा या शायद खुन की जुरूद पढ़े जी, डक्टर साफ बेटी, मेरा हाथ भी ठीक हो गया बेटी धाकूर साफ नफ्स देखने दी ये I'm sorry, doctor बेटी मुझे नई जिंदकी मिल गई जरूर मुझे किसी ठाकूर ने खुन दिया है ठाकूर का खुन यी ठाकूर से मिल सकता है क्या बात करते है ठाकूर साफ हर इंसान में एक जैसा खुन होता है चाहे वो अफ्रीका की जंगलों में रहता हो या हिमाला की तरही में doctor, हम सुरद रंशी हैं हमारा खुन हर आदमी से नहीं मिल सकता All right, all right, carry on, carry on पीता जी आप भी हजारों साल की बाते करते हैं यह साइंस का जमाना है और यह थाबित हो चुका है कि हर इंसान में एक जैसा खुन होता है अच्छा, तो तू भी lecture देने लगी अच्छा बेटी, यह बताओ मुझे खुन किस ने दिया तू जानती है उसे? जी हो कौन है उसका? क्या नाम है उसका? जी हाँ, बोलो वो वो वही है पिताजी जिने मैं जिने मैं अच्छा समझ गया जिसके लिए तू कह रही थी वही ना, बेटी भगवान जो कुछ करता है अच्छा ही करता है अच्छा हुआ रमेशने इंकार कर दिया अब मैं जस्वंत से कहूंगा कि तुम्हारे लड़के से लाग गुना अच्छा लड़का मैं ढून सकता हूँ घबराओ नहीं बेटी मैं तुम्हारे शादी उसी के साथ करूँगा लेकिन पिताजी वह भी चस्वंत अंकल के बेटे हैं अच्छा तुम्हारा मतलब राजा से है उस नर्थकी के आउलाद ने मुझे खून दिया बुलाओ डाक्टर को, बुलाओ डाक्टर को उन्होंने खून दिया तो क्या हुआ आपकी जिन्देगी तो उन्होंने बचाई है मैं यह बकवास नहीं सुना जाता आज आप उस सब कुछ सुना पड़ेगा आप इने कहा था ना एक ठाकट का खून ही दूसरे ठाकट के खून से मिल सकता है तुम्हारा मतलब मतलब साफ है पिता जी उन्हें के खून से तो आप अच्छे हुए है यहां तक आपका हाथ भी ठीक हो गया है जब आप कारून का फोन एक है तो फिर आप उन्हें बराबरी का क्यों नहीं मानते बोलिये पिता जी जवाब क्यों नहीं देते मैं समझ की आप दुनिया से डड़ते हैं समास से ड़ते हैं मैं किसी से नहीं ड़ते तो फिर आप सच्चाई को सच्चाई क्यों नहीं मानते, क्यों नहीं दुनियावालों को चिला कर कहते कि इस तब इंसान बराबर है। तुमने ठीक कहा बेटी, आज तुमने ऑडुक्टर मेरी आफ्या खोल दी, मैं जिन गी बर अंधेरे में भटकता रहा बेटी है। लेकिन अम मैं नहीं बढ़कूगा। पताची, मैं बढ़कूगा। पताची, मैं नहीं बढ़कूगा। कहो थाकुर कैसे हूँ। जाकर उसने इंकार कर दिया कि वो शादी नहीं करेगा रमेश ने इंकार कर दिया? मैहमी बड़े ठाकुर ये कैसे हो सकता ये नाम उंकिल है मैंने तुम लोगों का अच्छी तरफ पैचाल लिया तुम लोग मेरी नाक काटना चाहते थे जाओ जस्वंत मैंने और लग काटन लिया ये क्या कहते हो ठाकुर? मंगने के बार रिष्टा नहीं तूटा करता शादी रमेश के साथ होगी मैं कुछ नहीं सुनना चाहता ठाकुर सहाब, आपसे मिस्टर गाजा मिलना है जस्वंत ये है मेरी पसंद ओ तो तुम इससे शादी करना चाहते हो तुम जानते हो ये कौन है? मैं अच्छी तरह जानता हूँ लेकिन आशा की शादी इसी के साथ होगी बले ठाकुर तुम लीज ठाकुर सहाब अब आप तशीफ लेगी इन्हें आराम की साफ दूरोदी अच्छा डाक्टर बले ठाकुर तुम बीमार इसलिए मैं बहत करना नहीं चाहता हूँ लेकिन तुम कान खोल का सुन लो आशा की शादी रमेश के साथ होगी नहीं तो मुझ से बुरा कोई नहीं होगा तो तुम भी सुन लो आशा की शादी राजा से होगी और जल से जल होगी ठाकुर साथ आराम अरे ये सब क्या हो रहा है आज मैं अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी बाजी हार गया बड़े ठाकुर आशा की शादी मुझ से करना चाहते हैं बड़े ठाकुर तुझ से शादी करना चाहती है। हो मारा पापड़ वाले को। मेरे शेर तु इसे हार कहता है। ये तो जिन्दगी की सबसे बड़ी जीत है। फोरन करडाल शादी। समझने कोशिश करो मामा। कमाल है। हात में आय हुए दुश्मन को छोड़ा है। अरे बड़े ठाकर को नीचा दिखाने का ये ही तो वक्त है। और तु पीट दिखा रहा है। क्या कह रहे हो मामा। सब कुछ जानती हो और ऐसी बात ही करती हो। जब तक मैं या रहा हूँगा इसका कभी खत्म नहीं होगा। मैं शहर छोड़कर चलेगा। ठीक है। जब तु यहां रहना नहीं चाहता, तो फिर मैं यहां रहकर क्या करूँगा। तेरे सिवा इस दुनिया में मेरा कौँ है। चाहिए, मैं भी तेरे साथ चलता। सुक्या, सुक्या, गिधारी, ना जानी यह सब कहां मरक है। गिधारी, आया सरकार। सब लोग कहां गया है। मालकम कहा है। शादी में। किस की शादी। राजा बाबू की, आशा बिडिया के साथ। राजा की शादी। राजा की शादी आशा के साथ। तो ठाकुर ने अपने जित पूरी कर ली। ठाकुर, तुम यह क्यों भूल गय के मेरी रगो में भी खूल गया। प्रयी जू हुए। मालिक मालिक यह आप क्या कर रही है अच्छा की सारी मैं आपको नहीं जाने दूंगा अच्छा हो दुनिया से किनारा करने वालों के लिए बरारत सबसे बड़ा पी रही है चलो वहीं चलिए हाँ मेरी एक पुरानी शागिर मुन्नी वाई वही रहती है खाने पीने की कोई तकलिफ नहीं होगी कहीं चलो मामा यहां से भाग चलो मा से भाग कर कहा जाएगा पैन जी आप यहां मैं अपना बेटा लेने आई हूँ आज मैं तेरी शादी कर रही है और तू भाग रहा है मा समझने की कोशिश करो तुम सब पिता जी का दुख क्यों नहीं समझते वो भी धिरे-धिरे मान जाएंगे बेटा मैं यह शादी नहीं करूँगा बेटा मा सब तयारिया हो चुकी है और तू इंकार कर रहा है इसलिके शादी रमेश से होनी चाहिए यह नहीं हो सकता आशा मेरी भावी है और भावी से बिया के लिए सोचने भी पाप है शादी तुम्हें करने पड़ेगी बेटा जिद मत करो सब ठीक ही कह रहे हैं मामा तू यह क्यों नहीं समझता बेटे के आशा एक शरीफ घराने की बेटी और एक शरीफ आरत जिंदगे में एक ही दफा किसी पर अपना बनाती है ओय कोई नहीं समझता, कोई नहीं समझता, सब मम्ता में अंधे हो रहे है, जिस बात के लिए मैंने सब कुछ किया उसे यूही मिट जाने दू नहीं मा, तुम कुछ भी करो, मुझे यह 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 यही यही मेरा आखरी-फैसला है तो मेरा भी यह यह यहार आखरी-फैसला है आशा के शादे तेरे साथ ही करूगी मैने उसे बॉच्चन दिया, यह मेरी इज़त का सवाल है मालकिल, मालकिल, चलते चलिए, नहीं तो घर बर्बाद हो जाएगा क्यों? क्या हुआ? जर्धारी भाही मुँसे, तो बोलो हुआ क्या? बोला, मालिक बंदुग लेकर बड़े ठाकुर को मानने गए है? खुन, भासी, मेरी, भासा गवराओ नहीं मा, अपने जीते जी, तुम्हारा सिंदूर नहीं मिटने तूँकर ताकी अच्छा परवंची है, बड़े ठाकुर की गश्यादी है सुन्दर, जिमारी, देखो आशा भी क्याता, यहाँ यहाँ नहीं, बहुत अच्छा बादी जादी भी यहाँ में अक्तर इसना पर गश्यादा, बड़े ठाकुर, अभी तक बारात नहीं आई, बारात नहीं आएगी ठाकुर, अकर बारात आई तो धमन कुन को मैं खोन से बार दूँगा, लो, दुले से पहले दुले के बाप आप आगए, आओ आओ जस्वन, जबान जबार करो ठाकुर, नर्तकी की अलाद मेरी अलाद नहीं हो सकते हैं, लेकिन जस्वन, इसका क्या इलाज है, ठाकुराइम तो दोनों को अपना बेटा गएती है, अनान सिंग, तुमारा खुन सपयत हो गया, तुम कोठे वारों से रिष्टा जोड सकते हो, मैं नहीं, अब हमें पाइदा होते वक्त, नकोई अच्छा होता है, नकोई बुरा, जैसी परवरिश होगी, वैसा ही आदमी होगा, और तुम्हारे तो दोनों ही राए, ठाकुर, मैं तुम्हारा उपदेश सुनने नहीं आया, मैं तुम से ये कहने आया हूँ कि आशा की शाधी रमेश के स जैस्वन, सबान पर कायम रहो, ये हम में दय था कि दोनों में से लाड़का मैं पसंद करूंगा, और मेरी पसंद राजा है, पसंद करने के समय बीच चुका, तुम मुझे और ज्यादा धोखा नहीं दे सकते, जैस्वन, हद से आगे न बढ़ो, हाँ, सच्ची बात कर भी मैं तो सिर्फ ये जानता हूगा, तुम शरी जानते है, ये शादी होगी और बरूर होगी, बर्कुल ठीक है, ये शादी रजाई के साथ होनी चाहिए, तुम चुप रहो, क्यों चुप रहे हैं, तुम सच्चाई को डार से दबाने चाहते हो, हमेरी बोले का हक है, ओ, हाँ मैं समझ गया, तो तुम सब कान खोल कर सुन लो, मंगली रमेश दे कुझे, और शादी भी उसी के साथ होगी, नहीं तो मैं यहाँ खोल कि नप्या बहाद मत, और तुम खुल भाग कर जिंदा वापी चले जाओगे, हट जाओ धरम सेंग, ठाकुल लड़की मेरी है, जिससे मैं जाओव सादी कर सकताओ, अगर हिम अचाय तो उठाओ बंदू, और चिनाओ पर ताकुल ऐसा ही होगा, पिताजी, पिताजी, जघ कर दे, पिताजी अन्ना, ला जा मैंना, इस क्या हो कि अच्रग अच्रग, मा, शुक्र माले का मा, शुक्र माले का गोली मुझे लेगा है रहो हम जैसे नीच, एक गोली से नहीं मरते, बहुत सख्त जानी, एक गोली और मार दीजिये, आप मारना ही चाहते हैं, मुझे मारिये, इन लोगों ने आपका क्या बिगाड़ा, इस फसाद की जड़ तो मैं है, मैंने आपको दुख दिया, मैंने लूट रखा है, मुझे मारिये ओ, मारिये न, मैं नचने वाली के आलाध हूने, खोटे का तबल शी, समाज का सड़ा हूँ और आंग, इस सड़े हूई अंको कार दीजिए, काट दीजिए इस सड़े हूई अंको, इससे कोई पाप नहीं है, समाज की भलाई है, मार मारिये, मारिये न पिताजी देखिए, इसे बड़ा आपका क्या मान हो सकता कि भरी मैफिल में नाचने वाली के आउलाद एक ठागुर को अपना पिता कर मारिये पिताजी मारिये पिताजी मारिये पिताजी मारिये पिताजी मारिये पिताजी पिताज राचा, मेरा बेरी साथ राचा, राचा राचा, मैने तुझे बहुत दुख दिया तुझ पर मने बहुत जुनम दिया मुझे माफ कर दे, मेरे बेटे, मुझे माफ कर दे अज तुने मेरी आखें खुल दी आज मुझे पता जला खून कुछ नहीं चोकुछ परवरी देता आज से आज से तुम दोनों मेरे बेटे हो तुम दोनों को मुझे जुदा नहीं कर सकता वाटा कुछ जवाब नहीं है तुमारा आखिर मेरा लड़का हजब करी गए था खै, मुझे कोई गम नहीं दूनों दीपक तुमारे ही घर में जल वे हैं अच्छा, अजिता बाके भीया, बाके भीया, कहा जारे हो बाके भीया वही, जहां तुमारे समाज ने मेरे लिए जगह बना दी है तुमारे इस मंदिर में मुझ जैसे मिरासी का चा का नहीं नहीं, बाके भीया, तुम मिरासी नहीं हो तुम मेरे भाई हो, आज मेरी आखे खुल चुकने हैं, बाके भीया ठाकुर, बाके भीया ठाकुर, बड़े ठाकुर से तो पूछलो, कहीं तुम्हें भी मेरे साथ ही ना चलना पड़े बाके, मुझे और शर्मिन दाना करो बाके ऐसा, तो फिर मेरी बहु कहा है? हाँ, हाँ, बड़े ठाकुर, जोजाँ, बहुरानी को तो लिखा है चलो बेटे बड़े बड़े, बड़े बड़े, बड़े क्यों बड़े बाल झाल भी मेरे यह हाँ, बड़े बड़े दह पाल उतके बड़े बड़े क्यों बड़े झाल झाल